हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो मैं चनल नमस्कार दोस्तों आपका फिर से स्वागत है एंडी क्लासिज में फ्रेंड्स ये वीडियो नमबर 50 है जैसे कि मैंने आप से प्रोमिस किया था कि जो टोपिक्स आप बताएंगे उस इपे में वीडियो लेके आऊँगा तो इस वी वीडियो प्लोड की जाए आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए चली शुरुबात करते हैं वीडियो नमबर 50 की फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अकर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जुरू करिएगा शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ठीक है चली श चली शुरुबात करते हैं अगर फिर भी आपके मन में कोई क्वेशन आराइज होता है कोई सिजेशन आप लोग दिना चाहते हैं तो बिल्कुल दे सकते हैं निशुंगोच होके कमेंड बुक्स में लिखके बता सकते हैं वीडियो आपको कैसी लगी कोई इंप्रूमेंट अगर आप चाहते हैं तो भी बताइएगा मैं कोशिश करूँगा कि आपके जो एक्सपेक्टेशन हैं उस पर मैं खरा उतर सकूँ चले शुरुबात करते हैं The rivers Mohanadi, Ngodavri, Krishna and Kaveri drain into नदिया जो है Mohanadi, Ngodavri, Krishna और Kaveri किस में गिरती हैं कहां जाके इनका विल्य हो जाता है तो ये जो हैं बंगाल की ख़ड़ी Bay of Bengal में गिरती हैं नदिया जो कि Mohanadi, Ngodavri, Krishna और Kaveri, चारो नदिया बंगाल की ख़ड़ी में गिरती हैं Which river has largest drainage basin in India? भारत में किस नदी में सबसे बड़ा जल बेसिन है? तो कौन सी नदी है जो सबसे बड़ा जल बेसिन बनाती है? तो वो नदी है गंगा नदी जो की सबसे बड़ा जिसका largest, which have largest drainage basin in India. The rivers in south of the country, देश के दक्षण में निम्लिक्त नदियों में से कौन सा है तो जो चार ओप्षन दिये हैं उनमें से आपको बताना है कि देश के दक्षण हिस्से में कौन से नदिया बैती हैं तो वह जो हैं महानदी कृष्णा गुदावरी कावेरी सबी नदिया जो है दक्षण की नदिया तो वो धाराय जो है अलकनन्दा और भागिरती हैं जो की मिलके गंगानदी बनाती है वेर डज भागिरती राइज भागिरती जो स्ट्रीम है वो कहां से निकलती कहां ओरिजनेट होती है तो भागरती जो है गंगोत्री पीक गंगोत्री घाट की जो चोटी है वहाँ पे ये ओरिजनेट होती है भागरती जो बाद में आके अलगनंदा से मिलके गंगा को बनाती है तो प्रायदिपी नदियों में सबसे बड़ी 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 उडिशा, आंतरपर्दिस और करनाटक सभी में फैला हुआ है गोदावरी का ड्रेनेज बेसिन इस ट्रीम अलगनंदा राइस इस नियर स्ट्रीम जो अलगनंदा है वो कहां पर ओरिजनेट होती है कहां से निकलती है तो यह जो है गड़वाल में निकलती है अलगनंदा वीडियो की जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उनका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा अगर आपको यह सब चीजे पसंद आए तो आप शेयर करना मत भूलेगा which of the following are called Himalayan rivers निमलिक्त में से Himalayan नदियां कौन सी है जो नदियां हिमाले से निकलती है तो जो है सिंदु गंगा ब्रम पुत्तर ये सब नदियां जो है हिमाले से निकलती है where does the river indus rises सिंदु नदी कहां से निकलती है कहां पे औरिजनेट होती है तो ये जो है कैलास गिरी जो की तिब्बत में वहां से औरिजनेट होती है सिंदु नदी इंडस नदी जिसको कहते है the river Godavari rises at Godavari नदी कहां से निकलती है कहां पर originate होती है तो ये जो है त्रमबक त्रमबेकश्वर चेक है वहां पर त्रमबक में से ये originate होती है Godavari नदी the river Krishna rises at Krishna नदी कहां से निकलती है तो Krishna नदी जो है वो महाबलेश्वर से निकलती है जो कृष्णा नदी है वो महाबलेशवर से निकलती है ये question पूछे जाते हैं दोस्तों नदियों के बारे में कहां से originate होती है तो ध्यान दीजेगा इन सबी पर इसलिए मैंने इस slide में इन सब को include किया है गोदावरी नदी बंगाल की खाड़ी में कहां मिलती है तो ये जो है राजमंद्री जगह है वहाँ पर जो गोदावरी है वो बंगाल की खाड़ी में मिलती है Where does the river नर्मदा राइज जो नर्मदा नदी है वो कहां पर निकलती है तो नर्मदा नदी जो है अमार कंटक में निकलती है तापती नदी जिसका नाम है ये कहां से निकलती है तापती नदी जो है ये मुल्टाई नाम की जगे से निकलती है तापती नदी ठीक है फ्रेंड्स ये 15 questions का एक्साइट था अगर आपको वीडियो पसंद आई हो लाइक जूरू करेगा शेर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा रिवर्स के ओपर दो वीडियो जो राएंगी ठीक है फ्रेंड्स तो उनको भी देखिएगा बने रही है मेरे साथ थैंक्स पर वाचिंग हैवनाइस टाइम